तेरे गिरने में हार नहीं, तू इंसान है, अवतार नहीं। गिर उठ और फिर भाग, क्योंकि जीत संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। अगर आपको भी math नहीं आती है तो आप बहुत अच्छी जगह जुड़ चुके हैं। आज से आपको math आएगी, ये हमारी पूरी की पूरी गारंटी होती है। बस इस क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा, बीच में छोड़ के बिल्कुल मत जाइएगा। सबसे पहले मैं जवाब देना चाहूंगा, जो लोग मुझे बेवफा सनम बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि ये तो धोखा दे रहे हैं, उनका ये कहना है कि आप क्लास का टाइम रात को बताए थे नौ बजे पढ़ा रहे हो, आज दस बजे। देखो मेरे भैया, मेरे बाबू, मेरी तो बीबी बच्चे भी नहीं है कि मैं उनके लिए बिजी रहता हूँ। आप ही लोग हैं जो भी हैं, सब कुल संपत्ति, ठीक है। तो मैं पढ़ा रहा था नौ बजे से, तो सुपर tet का क्लास आज हो गया क्योंकि आठ बजे वाली क्लास लेट हो गई थी। अब लेट हो गई थी क्योंकि हमारी भी थोड़ी सी कुछ काम से हम गए थे शहर, उधर फाइट का फिर जाम लगा था, लेट हो गया। तो इसके लिए माफ़ी चाहते हैं, एक बार माफ़ कर दीजिएगा, दोबारा गलती नहीं करूंगा। चलिए, कल मैंने आपको बताया था कि क्या क्या पढ़ना है, सही बोल रहा हूं ना मैं? कल मैंने आपको बताया था क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले उसमें क्या था आप लोग एक बार बता दो भैया। ये पंद्रह अगस्त से चलने वाली math है, आज़ादी महोत्सव वाली, ठीक है। इस बैच का नाम है आज़ादी महोत्सव वाली बैच है ये। इसमें क्या क्या पढ़ना है जरा ध्यान से देखिएगा। और एक चीज और, जो इस समय DELED वाले बच्चे आए होंगे, btc वाले, रात में btc का ही क्लास दस बजे होता है, उनसे माफ़ी चाहते हैं ढेर सारी बार, thank you बोलूँगा उनसे, सॉरी भी बोलूँगा, क्योंकि आज उनकी क्लास ये लोग ले डूबे हैं। हुँ? तो वो लोग भी इसी में पढ़ लेंगे, कोई बात नहीं है। चलिए, नाम मैं सबका बोलूंगा, पहले पढ़ाई की बात करते हैं। तो अगर मैं पीछे क्लास में चलूं तो कल मैंने आपको सिलेबस दिखाया था क्या क्या पढ़ना है। जैसे मैंने आपको बताया था जोड़ घटाना पढ़ाऊंगा, गुणा भाग, उसके बाद वर्गमूल, घनमूल, एलसीएम, एचसीएफ, घातांक, करड़ी, हम्म ऐसे सिस्टम से बताया था ना। तो सबसे पहले साथी मेरे बात करते हैं जोड़ घटाना गुणा भाग की। जोड़ घटाना गुणा भाग की, क्योंकि ये दूसरी क्लास है, मतलब एक प्रकार से पढ़ाई वाली आज पहली है। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पढ़ाया जाएगा। जोड़ घटाना गुणा भाग आज ये पूरा हो जाएगा पहला अध्याय। देखिए, मैं ये मान के चलता हूं कि इसमें किसी को math नहीं आती है। अगर आप सबको आती है तो आप बहुत खुशनसीब हैं, क्लास को पूरा एंड तक देखना, जाना नहीं। देखिए, ये सिंपल सा जोड़ होता है जिसमें बिना हासिल वाला होता है। उम्मीद है कि आप सभी इसको कर लेते हैं। एक बार बोलिए हाँ। महेंद्र सिंह बिल्कुल आप ही के लिए है।
पांच में तीन जोड़ेंगे मेरे भाई मेरे बाबू आठ आएगा, तीन में दो जोड़ेंगे पांच आएगा, ये सबको पता है। ये था बिना हासिल वाला जोड़। हम्म, इसमें भी एक लोचा हो जाता है, वो क्या है कि जब हम ऐसे कोई नंबर लेते हैं जिसमें जीरो भी होता है, ये भी सीखने वाली बात है। तो किसी भी नंबर में अगर जीरो होता है, मतलब शून्य होता है, उसको जोड़ा जाता है तो वो नंबर खुद वही आता है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। चार में तीन जोड़ेगा सात, ये सबको आता है। अभिषेक मीना आ रहा समझ में, रजनी कुमारी बिल्कुल बहुत अच्छे, वेरी गुड बच्चे। आप सभी साथी सेशन को लाइक करते चलिएगा, हमारी यही उम्मीद है आप लोगों से। ठीक है बाबुआ, ठीक है भैया, चलो फिर, चलो फिर इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। अब बात करते हैं हासिल वाला जोड़। जब हासिल आता है, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूं बिल्कुल Zero Level से, इसको मत भूलना कि मैं Zero Level से शुरू किया हूं, तो मुझे हर चीज पढ़ाना पड़ेगा इसमें शुरू से। हासिल कब आता है, जैसे देखिए जब जो नंबर ऐड हो रहे हैं उनका सम करने पर यानी जोड़ने पर वो दहाई अंक में आ जाए, तब वहां पे हासिल बचता है। ठीक है, सुन रहे हो ना? जैसे सात में चार जोड़ेंगे तो ग्यारह आएगा, ग्यारह ऐसे लिखा जाता है, इसमें दो डिजिट होता है, तो इसका जो एक अंक होता है मेरे भाई वो यहाँ लिखा जाता है, दूसर का वाला एक अंक जो है वो हासिल हो जाता है। अगली लाइन में इसको सबसे पहले जोड़ते हैं। जैसे शादी करवाने में जो अगुआ होते हैं ना, वही लतियाए जाते हैं हर जगह, जान रहे हो ना, बाद में बताएंगे डिटेल में। तो ये अगुआ है, इनको सबसे पहले पकड़ेंगे, इनको इसमें लाके जोड़ेंगे, तो तीन एक चार और पांच ये कितना हो गया नौ। समझ में आया ना? अश्वनी आ रहा समझ में? जय पांडे, अर्पिता, ठीक है। तो ये सभी कर लेंगे। मैं याद रखिएगा, बार बार बता रहा हूं, मैं बच्चों को नहीं पढ़ा रहा हूं, छोटे बच्चों को। कुछ माताएं ऐसी हैं जो नई नई माताएं हैं, वो जगह ले आती हैं, ए ललुआ चल चल पढ़, चल चल गुरु जोड़ घटाओ पढ़ाओ था, चल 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 जल्दी चल जल्दी चल। लेकिन मैं उन्हीं माताओं को पढ़ा रहा हूं, बच्चों को नहीं पढ़ा रहा हूं। मैं बता रहा हूं कि ये आपको आ रहा होगा, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूं ctet, super tet, ssc, bank, railway, NEET, JEE, इन छात्रों के लिए बेसिक शुरू कर रहा हूं। उनको उम्मीद दिला रहा हूं कि हाँ उन्हें यहां से मैं सिखाऊंगा जीरो से। तो बच्चे बहुत परेशान करते हैं, उनसे निवेदन है कि छोटे बच्चे फोन कॉल या मैसेज ना करें, ये क्लास उनके लिए बिल्कुल नहीं है।
समझ रहे हो ना? हम्म तो आप सम, समझ के चलना। ये आप लोग कर लेंगे, ये हो गई जोड़ घटाना, मतलब जोड़ने वाली भी बात। इसमें जीरो शेषफल वाली जो बात आई, पहले उसमें थोड़ा समझना। जैसे ये four three zero nine five three one two three, इनमें भी थोड़ा सा अलग, मैं जितना टाइप बताऊंगा, जितना कुछ बताऊंगा, थोड़ा सा एक दूसरे से अलग होगा, इसलिए पूरा एंड तक जरूर देखना। इसमें अभी जिनको math बहुत अच्छा आती है उनके लिए भी इसमें कुछ पॉइंट सीखने वाला मिलेगा, ठीक है। चलो, नौ में एक जोड़ेंगे दस, और दस में जीरो जोड़ेंगे तो भैया कहते हैं ना, जीते दिए ना कौरा मरे उठावे चौरा। सुने हो कि नहीं कहीं? कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने माँ बाप को, अपने परिजन को जीते एक गिलास पानी नहीं देते, मरने के बाद बहुत बड़ा पार्टी करते हैं, वो बिल्कुल नालायक होते हैं। ये मैं क्यों बताया? ये मैं इसलिए यहाँ पे बताया क्योंकि ये जीरो जो है, मान लीजिए मरा हुआ है यहाँ पे जिस अवस्था में है, इसके रहने ना रहने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इसको नौ में एक जोड़ा दस, दस में जीरो जोड़ा कोई फर्क नहीं पड़ता, दस ही रहेगा। तो दस का ये दस रहेगा और दस का दस मतलब दस का दस। तो इसका एक शून्य यहाँ लिखेंगे और एक जो बचा है वो क्या है, वो हो जाएगा हासिल बच जाएगा आपका, ही तो बोलते हैं कुछ कैरी वगैरह जो भी। तो इसको पकड़ के लेके आएंगे, यहाँ जोड़ेंगे सबसे पहले, तो तीन एक हो जाएगा चार, चार में पाँच नौ, नौ में दो ग्यारह, सही जा रहा है ना? ग्यारह का एक हासिल आया एक, फिर एक हासिल आया क्योंकि ग्यारह हुआ था। अब एक हासिल इसमें जोड़ दो पहले, नहीं बाद में भूल जाएगा। तो चार एक पाँच, तीन आठ, तीन ग्यारह। समझ में आया कि नहीं? हम्म, सबको समझ में आया? पक्का आया ना समझ में? हम्म, गोपाल आया समझ में? पक्का आया समझ में? तो सभी साथी सेशन को फटाफट लाइक कर दीजिए, देर मत करिए। ये हो गया, इसको हटाइए, साइड करिए इसको। चल भाई निकल ले यहां से, इन सबको ये सब आता है। मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं आपको जैसे सिलेबस लिखवाया हूं वैसे पढ़ाऊंगा, तो मैं अपने वायदे का पक्का हूं। अब वो मुकर जाती है तो मैं क्या करूं, मैं तो ईमानदार हूं ना, तो मैं ईमानदारी से, पूरी वफादारी से मैं जैसे बताया हूं वैसे ही पढ़ाऊंगा। ये जोड़ना हो गया। आ, जोड़ने में मैंने सिंपल वाला बताया, हासिल वाला बताया और जीरो वाला भी बता दिया। आ, कुछ लोग नीचे ऊपर कर लेते हैं लेकिन अगल बगल से नहीं कर पाते हैं, तो अगल बगल वाला भी देख लो। जैसे देखिए ये पैंतीस धन वन धन पाँच, इनको ऐसे जोड़ना है तो कैसे करेंगे? देखिए इसमें एक जुगाड़ बता दे रहा हूं।
सुनो, सुन लीजिए कैसे। इनमें देखिए ये दो अंक है, इसमें एक ही अंक है, तो भैया हो ये लास्ट में अंक है ना, तो देखो पांच के आगे हम जीरो बढ़ा सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, हा? लेकिन पांच के पीछे हम जीरो नहीं बढ़ा सकते हैं, इसमें बुराई ही बुराई है। जैसे आपने देखा होगा दुकानदार जो कोई चीज बेच रहा है वो आपको दस ग्राम ज्यादा दे देगा चलेगा, पचास ग्राम भी ज्यादा दे दे चलेगा, खुश रहेंगे आप, बहुत अच्छा है तो अच्छा बहुत अच्छा है। लेकिन अगर वो दो ग्राम भी कम तौल रहा है तब सारा वो कम तौलत है न जा बयान से इनके की, समझ रहे हो, तो वो नहीं चलेगा। तो वैसे यहां का है कि ये ऐसा हम कर सकते हैं। तो ये जो पांच है सिंगल था, इसको भी हम डबल कर लेंगे जीरो पांच करके। अब देखो लास्ट वाला दूसरा अंक जो है सब आपस में जोड़ेंगे, पांच इसमें का, इसमें का एक, इसमें का पांच, तो पांच एक छह पांच ग्यारह, हासिल कितना आया वन। अब वन इसमें जोड़ो, जीरो में वन जोड़ोगे वन ही रहेगा, फिर वन इसमें जोड़ो वन ही रहेगा, फिर वन इसमें जोड़ो फोर, ये बगल बगल जोड़ते हैं, समझ रहे हो ना? हाँ, तो मैं सिखा रहा हूं चूंकि Zero Level से, और फिर मैं बता दूं, बार बार मैं बता दूं, ये मैं बच्चों को नहीं पढ़ा रहा हूं, बच्चों के माता पिता को पढ़ा रहा हूं, मतलब बच्चों वालों को पढ़ा रहा हूं। तो इसलिए जो माताएं या नए नए भाई पिता बनने का सौभाग्य पाए हैं, वो बच्चों को फोन पे बात ना करवाएं हमसे कि लो भैया पूछ लो जोड़ना घटाना, हाँ ठीक है। ये मैं उनके लिए नहीं पढ़ा रहा हूं क्योंकि वो बहुत हैरान कर देते हैं। ऐसी ऐसी माताएं फोन करवाती हैं, बगल में फुसुर फुसुर करती रहती हैं और बचवा बोल नहीं पाता, ई गा गू गा बोलता है, मैं हो जाता हूं परेशान। वैसे तो मैं फोन उठाता नहीं हूं, लेकिन हमें जो फोन कॉल वाला काम करते हैं ना हमारे साथी लोग, उनको भी दवाई खिलानी पड़ती है इसी चक्कर में, पागल हो जाते हैं। तो इसलिए आप समझिए कि ये आप लोगों के लिए है, बच्चों के लिए नहीं। अगला आप सभी ऐसे कर लेंगे अगल बगल वाला। देखिए वन फाइव थ्री धन टू वन फाइव कितना आएगा बताएं, कितना आएगा, जवाब दीजिए कितना आएगा, कर लेंगे ना। तो ये जोड़ना हो गया, मैंने मान लिया फाइनल में कि जोड़ना आ गया। चलो भाई इसको निकालो यहां से, इसका काम खत्म हो गया। अब घटाने पे आते हैं, घटाने पे आओ, सब्सट्रैक्शन पे आओ। देखो सुनो, आ, घटाने में क्या करना है, ये थोड़ा सा अलग होता है। नहीं नहीं भाई हंसने दो, हंसने दो, हंसने की छूट है, बहुत ज्यादा ना हंसो कि पानी पीना पड़े और फिर कुछ और करना पड़े। बाकी हंसने का, बोलने का, चिल्लाने का और ढेर सारा चीज करने का संविधान में अधिकार है, इसको नहीं रोका जा सकता है।
तो घटाने में आइए, देखिए इसमें हमेशा बड़ी गिनती से छोटकी गिनती घटती है। ये सिंपल वाला घटाना है, सबको आता है। मैं अभी ये बता रहा हूं कि आपको क्या क्या आता है। जो लोग कहते हैं मुझे math नहीं आती है, math में कुछ नहीं आती है, math ना आने की वजह से मैं जिंदा हूं पता नहीं कैसे, बाकी अब तक तो मर गया होता इसे, तो वो समझें कि उन्हें बहुत कुछ आता है। मैं ये इसलिए पढ़ा रहा हूं शुरू से कि आपको लगे कि हाँ आपको बहुत कुछ आता है। आता है ना ये। तीन में से दो घटेगा कितना आएगा? अब नहीं पता है तो देखो <laughs> ये भी सिखाता हूं। ये तीन है ना, इसमें से क्या करना है, दो घटाना है, मतलब दो फेंक दो इसे, फेंकेंगे नहीं फिलहाल नहीं, पचास रुपये नुकसान है, कितना बचा एक ना, समझ गए ना। तो ये घटाना सीख गए। तो यहाँ पे क्या आया वन, पांच में से एक घटाना है भैया, पांच में से एक घटाना है। ये देखो मैंने पांच ले लिया, चलो कितना घटाना है, एक ना, एक गिरा दो इसमें से, कितना बचा चार ना। तो ये तो सभी कर लोगे, मुझे सब सिखाना पड़ता है, पक्का कर लोगे ना? ओके। लेकिन फिर से मैं बता दूं कि ये मैं छोटे बच्चों को कक्षा एक दो वाले को नहीं पढ़ा रहा हूं, इसलिए जो लोग इसको इस उम्मीद में देख रहे हैं कि कल हम अपने छोटकौआ को पढ़ाएंगे, फोन करके गुरुजी से सुबह ही बात करवाएंगे दो बजे, तो वो ना करें। ये मैं कंपटीशन वालों को जिनको math नहीं आती उनके लिए पढ़ा रहा हूँ, तो छोटे बच्चों को नहीं पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। ये आप कर लेंगे। इसके बाद क्या है, इसको सभी जानते हैं। अब आता है उधार विधार वाला घटाना, सब्सट्रैक्शन। क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं पढ़ाऊंगा सब कुछ, इसलिए मैं पढ़ा रहा हूं। देखो इसमें आ, जैसे आठ हो गया, ये नौ हो गया, ये एक। इसमें क्या होता है, इसमें ऐसे होता है कि जब काम नहीं चलता तो बगल से उधार ले लेते हैं। हम्म, उधार लेना जानते हो कि नहीं भाई? शाम को खाना बनाने जा रहे हैं, नमक नहीं तो पड़ोसन के यहाँ पहुंच गए नमक मांगने, सिर्फ नमक ही मांगना बस। चलो देखो इधर सुनो, तो कैसे करेंगे, इसमें से एक उधार लेंगे। हम्म, तो ये कितना आएगा भाई? उधार लेते हैं तो ये मान लेते हैं हम लोग कल्पना में जीते हैं कि वो अठारह बन गया। कितना बन गया? अठारह। अठारह में से नौ गया नौ, जबकि ये अठारह बना नहीं रहता है, नहीं वो रहता वही है, अठारह वहां लिखा नहीं जाता है, बस एहसास होता है, फीलिंग होती है अंदर से दिल में कि हाँ अठारह बन गया है। तो ये हो गया नौ। अब ये कितना बचा है, ये भी माना ही जाता है कि दो बचा, दो में से एक गया एक। ये होता है उधार वाला घटाना, इसमें थोड़ा सा मानना पड़ता है, समझ रहे हो ना कि नहीं समझ रहे हो? ठीक है, समझ रहे हो तो अच्छी बात है, आप लोग बहुत अच्छे हो, वेरी गुड। चलो आगे बढ़े।
हाँ विशाल गौतम, आ रहा समझ में? ठीक है वेरी गुड सीमा खान, आपको भी आ रहा है? इसका मतलब सबको आ रहा, दौड़ रहा है, चलो। तो अब हम इसको हल करते हैं। फाइव टू और ये सेवन और ये थ्री। इसको सब्ट्रैक्ट करके आप बताओ कितना आएगा? फटाफट। शुभम मिश्रा वेरी गुड शुभम। आप ये समझ लीजिए कि अगर आपको math नहीं आती है, हम पूरी गारंटी के साथ कहते हैं कि हम आपको math सिखाएँगे। देखो, math दो तरह के लोगों को नहीं आती है। एक ऐसे होते हैं जिनको नहीं आती है लेकिन वो सीखना चाहते हैं, उनके अंदर थोड़ा सा मतलब इच्छा है सीखने की। कुछ ऐसे भी जाहिल होते हैं जिनको आती भी नहीं और वो सीखना भी नहीं चाहते हैं। तो ये तो वैसे हो गए कि मोबाइल तुम लिए हो, तुम्हारे अंदर सॉफ्टवेयर ही नहीं फोन में, तो हम क्या करेंगे? हाँ, तो सॉफ्टवेयर तो नहीं डालते हैं हम, वो तो आपके माता पिता डाले होंगे पहले से, समझ रहे हो? तो जो सीखना चाहते हैं, जिनके अंदर थोड़ा बहुत इच्छा बची है, उनको हम सिखाने की पूरी गारंटी लेते हैं। अगर कोई क्लास नहीं मिलती, क्लास के बारे में कोई समस्या है, ऊपर नंबर है, उस पर संपर्क करिएगा, दिन में, रात में नहीं। आइए आगे बढ़ते हैं। फोर फोर नाइन टू, इनको भी आप लोग कर लेंगे। हम्म, टू में से सेवन तो घटेगा नहीं भैया, ये छोटका ये बड़का है, तो छोटका से बड़का कभी जाता नहीं, तो बड़के से छोटका जाता है ना। तो एक काम करेंगे, इसमें से एक उधार ले जाके इसे बनाएँगे बारह, बारह में से सात गया पाँच। एक काम और भी कर सकते हो, इसे आप उल्टा भी घटा सकते हो, नीचे से सात में से दो गया पाँच, प्लस में ही लिखना। इसमें से एक उधार गया था, ये चार बचा, चार में से तीन गया एक। अब ये सब बताना फालतू है, आप लोग कर लोगे सब। हम्म, इसमें एक खासियत होती है, आप इन दोनों को जोड़ो तो ऊपर वाला आ जाएगा। जैसे देखो सात पांच बारह का दो हासिल एक, तीन एक चार एक पांच आ रहा है ना। हम्म, खुशबू, खुशबू यादव, देखिए जितने हाई स्कूल वाले बच्चे उन्हें बता दें, ऊपर नंबर दिया गया ना, उस पर संपर्क करिए, आपको बताया जाएगा। आप एक ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो। ग्रुप में जुड़ने के लिए आपको पचास रुपए का ज्वाइनिंग शुल्क पे करना होगा और फिर सारी क्लास फ्री होगी। सिर्फ जुड़ने के लिए एक बार करना है बस, बाकी क्लास फ्री होगी, कुछ भी नहीं लगने वाला है। तो अगर आप चाहते हैं तो नंबर पे मैसेज करें ऊपर वाले पर, और नहीं चाहते हैं तो यूट्यूब पे हमें देखते रहें, कुछ भी नहीं लगेगा, फूटी कौड़ी नहीं लगने वाली। उम्मीद है आप लोग घटाना सीख लिए। मेन पॉइंट आता है गुड़ा वाला, मल्टीपल वाला मेन पॉइंट आता है। हम्म, सुनिएगा वो भी, आ, सुनिएगा वो भी सुनिएगा। इसमें और एक है, जैसे देखो यहाँ पर भैया, भाई देखो देखो देखो, इस तरह का घटाना होता है तो क्या करते हैं, देखिए जितने भी जीरो होते हैं, अगर उनको किसी नंबर से घटाया जा रहा है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसके आंसर में वही नंबर खुद उतर जाती है। जैसे पाँच में से शून्य गया पाँच, ठीक है, ये दो है ना, तो दो में से तीन तो घटेगा नहीं, इसमें से उधार जाएगा बारह, बारह में से तीन गया नौ, ठीक। ये एक उधार दिया था तो ये दो बचा है, तो ये टू नाइन फाइव आएगा। समझ में आया? हम्म, आगे बढ़े, जल्दी लिखिए। शिवांगी तिवारी रात दस बजे ही टाइम होता है, लेकिन आज नहीं चल रही है, आज नहीं चल रही। व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए ऊपर दिए गए नंबर पे अपना क्लास यानी सेमेस्टर, नाम और जिला लिख के भेजें, आपको जोड़ दिया जाएगा, फिर आप उसमें अपडेट रहेंगे। अब आइए गुणा पे बात करते हैं, चूंकि क्लास बहुत लंबी हो रही है, मैं बोलते बोलते थक रहा हूँ। बीनू रंजन आ रहा समझ में? अर्पिता यादव आपको भी आ रहा समझ में? अच्छी बात है कि आप पढ़ने लगे लोग। चलो गुणा में बात करते हैं। देखो भैया, जो गुणा होता है वो एक प्रकार का जोड़ ही होता है, जोड़ का ही एक पुराना भाई होता है गुणा। जैसे देखो, जैसे मैंने कहा कि थ्री का फोर में मल्टीपल करो कितना आएगा, हर कोई कर लेगा। हम्म, थ्री का फोर में मल्टीपल करने का मतलब यह है कि तीन को चार बार जोड़ना है, ऐसे तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह, समझ रहे हो? गुणा क्या है? मल्टीपल एक प्रकार का जोड़ है। हम्म, जैसे तीन को चार बार गुणा किया जाए या तीन को चार बार जोड़ा जाए तो बात वही आती है। ऐसे हर गिनती में लागू होता है। जैसे अगर मैं कहूं कि चाचा वन टू फाइव को ट्वेंटी फाइव से मल्टीपल करो, तो अब आप ये भी कर सकते हो, इसको ऐसे जोड़ सकते हो पच्चीस बार, लेकिन इतना बेवकूफ़ तो हूं नहीं मैं कि तीन बार लिखने में इतना जगह ले लिया तो पच्चीस बार लिखूंगा तो हमारा सब भर जाए। तो इसको करना कोई मतलब नहीं है। जब ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो हम जोड़ करके नहीं उसको प्राप्त करते हैं, मल्टीपल कर लेते हैं। समझ में आया ना? मैं आपको सिखा रहा हूँ कि math आप कैसे सीखेंगे, क्योंकि मैं पढ़ाता नहीं हूँ, सिखाता हूँ। और बार बार मैं बता रहा हूँ कि ये मैं बच्चों को नहीं पढ़ा रहा हूँ, छोटे बच्चों को अगर कोई गार्जियन या कोई छोटा बच्चा देख रहा है तो वो समझ ले कि यूट्यूब पे जो मिल रहा है वही देख लीजिए, नंबर पर संपर्क करने से आपको कुछ नहीं मिलने वाला। ये मैं C TET, super TET, SSC, Agniveer और पीटी, lekhpal, रीट, पुलिस एसआई भर्ती की जो परीक्षा देते हैं सब इत्यादि, जिनको math नहीं आता है उनके लिए पढ़ा रहा हूँ कि कैसे सीखेंगे। आइए, तो ये सब आप लोग समझ गए। इसमें हम छोटी छोटी बात करेंगे, लंबी चौड़ी बात तो कभी करते नहीं है। ये कर लेंगे ना। बारह का दो में गुणा चौबीस। एक चीज लेकिन और, आपको पहाड़ा आना चाहिए, बड़ी गंदी बात है, math में आना चाहिए पक्का। कितने तक आता है ईमानदारी से बताओ। कोमल वर्मा, हाँ आपको टेबल कितने तक आता है जवाब दीजिए। राम प्रताप, सभी बताइए कितने तक टेबल आता है। मैं पानी लेके आता हूँ, पानी लेके आ रहा हूँ क्योंकि मैं बोलने की हिम्मत में नहीं हूँ, मैं शाम से ही चिल्ला रहा हूँ। चलो बताए रहो। हाँ मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ इधर साइड में। बस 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 मैं पानी लेके आया आया। भर रहा है ना, सुनाई पड़ रहा है ना आप लोगों को? मैं आया हूँ पानी लेने, चूँकि आज यहाँ पे मैं अकेला हूँ, ज़िंदगी अकेली चल रही धीरे धीरे। हम्म कमेंट आ रहा है, अंकिता तिवारी आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। और मैं भी आपके सामने आ रहा हूँ, मैं पानी ले लिया हूँ और आ रहा हूँ फटाफट। चलो भाई, जवाब देना चाहूँगा जो लोग मुझे कट गया का यार, चल रहा है ना? किसी को कोई समस्या? नेहा कुमारी, अच्छा आप लोगों को पहाड़ा याद है? आ, कोई पच्चीस तक कह रहा है, अच्छा पक्का याद है? चलो बताओ, बारह छंग ट्वेल्व सिक्स जा कितना होता है? जय पांडे, ट्वेल्व सिक्स जा कितना होता है?
Very good very good very good. Ankita, Arpit, Gopal, Vishal. देखो एक चीज तो समझ लीजिए, आपको गिनती और पहाड़ा तो पक्का आना चाहिए, गिनती और पहाड़ा पक्का आना चाहिए मैथ सीखने के लिए, समझ रहे हो ना। जैसे रोटी बनाना है तो हमारे पास आटा गेहूं होना चाहिए, अगर आटा भी नहीं है गेहूं भी नहीं तो रोटी का बनाओगे, हाथ पैर की? हम्म, तो हमें पहले कच्चा मटेरियल चाहिए कुछ भी बनाने के लिए। तो वैसे ही आपको पहाड़ा आना चाहिए मैथ सीखने के लिए, ठीक है। तो अच्छी बात है जिनको आ रहा है, बढ़िया है। अच्छा, जो 25 वाले हैं वो वहां से ये बताएं कि 21 फोर्जा कितना होगा, 21 फोर्जा कितना होगा? हम्म, तो ये सब तो पहाड़ा ही है। 21 फोर्जा कितना होगा? देखो चाहे तो 21 फोर्जा ऐसे कर लीजिए और चाहे तो 21 21 21 एंड 21 इनको जोड़ लीजिए, बात एक ही हुई। मैं आपको सिखा रहा हूं गुणा, जोड़ना और घटाना हो चुका है, मैं गुणा सिखा रहा हूं। तो जब किसी एक ही प्रकार की गिनती को एक से अधिक बार जोड़ा जाए तो उसी को गुणा कहते हैं। हम्म, समझ रहे हो ना आप लोग? शिवांगी गुप्ता, अश्वनी, बबलू, कोमल, ठीक है, वेरी गुड। चलें आगे बढ़ें। तो गुणा करने में बहुत आसान होता है, इसमें कुछ चीजें हैं एकदम झिल्ला होएगा यार, ये गजब बेइज्जती है, देख रहे हो, मैं ऐसे अपनी इज्जत दिखाता रहता हूँ सबको। चलो छोड़ो जाने तो। अ, एक बात बताएं ना, वो क्या है कि लोग शुरू शुरू में बहुत दिखाते हैं। जब मैं स्टार्टिंग में पढ़ाना शुरू किया था, भले एको बचवा नहीं देखता था, फूटी कौड़ी नहीं आती थी क्लास से, लेकिन फिर भी मैं डस्टर यूज करता था पचास रुपए का। हर चौथे दिन वो खराब हो जाता था डस्टर पचास रुपए का। लेकिन अब, अब चाहे मैं डस्टर की फैक्ट्री उठा लाऊं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं अब पोछा वाले कपड़ा से मिटा देता हूँ, मतलब रुमाल से ही। एक्चुअली क्या है कि बाद में अकल धीरे धीरे बढ़ती है कि भाई ये सब ठीक नहीं है, मिटाना ही तो है, इसमें कौन इज्जत बेइज्जत की बात है। देखे होंगे आप प्रधानमंत्री जी कूड़ा उठाते हुए फोटो खिंचवाते हैं, उनको बेइज्जती महसूस नहीं होती क्योंकि उन्होंने अपने आप को उस लेवल तक बना लिया है। लेकिन एक रिक्शा वाले को देखेंगे अगर अपनी वाइफ के साथ जा रहा है तो तीन हजार का जूता बढ़िया चमक दमक के साथ, बाल वाल कंघी करके बढ़िया खुशबू उशबू मार के जाएगा, देखे हो ना। और कोई कह दे उसको कि कूड़ा उठा ले रास्ता में, ऐसा संभव नहीं है। लेकिन प्रधानमंत्री जी कूड़ा उठाते हैं तो फोटो खिंचवा के लगाते हैं, देखो मैं उठा रहा हूं। तो ये चीज होता है, अगर आप अपने आप को किसी एक लेवल तक पहुंचा लेते हो तो आपकी बेइज्जती वाली चीज जो है वो नहीं रह जाती, खत्म हो जाती फिर।
चलिए आगे बढ़ते हैं, गुणा की बात कर रहे थे। तो जो छोटे छोटे नंबर होते हैं इन्हें तो आप लोग कर लेते हैं, लेकिन जो बड़े बड़े नंबर होते हैं उनमें दिक्कत होती है। तो मैं आपको चूंकि सिखा रहा हूं, शुरू से सिखा रहा हूं, तो सीखिएगा। देखिए दो का पहाड़ा सबको आता है, दो तिहाई छः, दो दूना चार, दो तिहाई छः, ये ठीक है, समझ में आ रहा है ना? आइए सुनिए, ये वो मल्टीपल था जिसमें कोई हासिल नहीं आया। मैं गुणा सिखा रहा हूं, मत भूलिएगा, गुणा को मल्टीपल बोलते हैं। अब की देखिएगा, ये वो मल्टीपल है जिसमें हासिल आएगा। देखिएगा कैसे, पांच का पांच में मल्टीपल करो, फाइव फाइव जा कितना होगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का फाइव, कैरी आया कितना टू, और फाइव टू जा टेन, टेन में टू ऐड करोगे कितना होगा ट्वेल्व, यानी ट्वेल्व मतलब ऐसे, हम्म मतलब बारह, बारह का दो हासिल आवा एक, और फाइव फोर जा ट्वेंटी, यानी पांच चौक बीस और एक इक्कीस। सही लिख रहा हूं कि नहीं बताओ, सही है ना? हम्म वेरी गुड, वेरी गुड भाई बबलू जी बहुत अच्छे, अंकिता तिवारी, विशाल, सोनाली वर्मा। नहीं चलेगा चलेगा, लेकिन आज नहीं, सेकंड सेमेस्टर चलेगा, आज नहीं चलेगा। जितना लापरवाह मैं इंसान हूं ना, उतना दुनिया में कोई बत्ती लेके खोजोगे दिन के उजाले में नहीं मिलेगा, इसीलिए सेकंड सेमेस्टर नहीं चल रहा है, क्योंकि सुबह मैं देर में सो के उठता हूँ और कल मैं देर के उठा ना तो अपने आप को सौ गाली दूंगा सबसे पहले, तब मैं आगे कुछ करूंगा, और फिर कल क्लास चलेगी पक्का। तो ये हो गया, आप कर लोगे ना। ये हासिल वाला था, इसमें देखो हासिल आ रहा था बीच बीच में, इसमें नहीं आ रहा था। अब एक तरह का मल्टीपल ये है जिसमें जीरो होता है, इसको करोगे तो कितना आएगा? मैं कुछ अलग सिखाना चाहता हूं आपको, देखिएगा। अब मुझे तो ऐसा लग रहा है ना कि मैं रोज यही जोड़ घटाना पढ़ाता रहूं हर समय, बहुत मजा आ रहा है गुरु। आप लोग भी खुश हो, मैं भी खुश। जैसे रोगी के मन भावे वैसे वैद बतावे। चलो सुनो, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, यानी सात पचे पैंतीस, पैंतीस में दो जने हैं वो, तो इसमें का जो दाहिनी तरफ अंक होता है उसको यहाँ लाके लिखते हैं, पैंतीस का पांच, जो एक ठीक बचता है इसको हासिल बोलते हैं।
सात का गुणा ज़ीरो में करेंगे। मैं आपको यही सिखाना चाहता था कि ज़ीरो में किसी भी गिनती का गुणा करते हैं हमेशा ज़ीरो आता है। ठीक है? शून्य में किसी भी मल्टीपल का मल, मतलब नंबर का मल्टीपल करते हैं हमेशा शून्य आता है, या फिर शून्य से किसी नंबर में मल्टीपल करें तब भी हमेशा शून्य ही आता है, चाहे वो नंबर कुछ भी हो, हमेशा ज़ीरो ही आता है, हमेशा ज़ीरो ही आता है। हम्म? समझ रहे हो ना आप लोग? देखो अब तो सात का ज़ीरो में मल्टीपल करेंगे कितना होगा? ज़ीरो। और हासिल कितना आया था? तीन। तो ए में तीन जुड़ जाएगा, बचेगा तीन, यहाँ पे लिख दोगे। अब फिर सात का मल्टीपल ज़ीरो में करोगे, फिर ज़ीरो आएगा। अब इनका तो कोई समाधान नहीं है, रहने दो। क्यों? क्योंकि यहाँ तो कोई हासिल हासिल था नहीं। सात का इसमें गुणा इक्कीस, यानी इतना आ गया। इसको क्या पढ़ेंगे? इक्कीस हजार पैंतीस, दो लाख दस हजार पैंतीस, <clears throat> इक्कीस लाख पैंतीस, इक्कीस लाख पैंतालीस, क्या पढ़ेंगे? ये क्लास रोज रात नौ बजे चलेगी, आज दस बजे चल रही है। DELED वाले पानी पी पी के गरिया रहे हैं कि मेरा तो नहीं पढ़ा रहा है, आज मैं सोना बाबू से बात भी नहीं करा हूँ, इसके चक्कर में आदमी के फिर भी नहीं पढ़ाया है मुझे। हम्म रात दस बजे DELED वाला चलता है, बेसिक वाला रात नौ बजे चलता है। जो छात्र ईमानदारी से कम समय में Basic Maths सीखना चाहते हैं पूरी गारंटी के साथ, हमारे दिल के थोड़ा करीब आना चाहते हैं, वो PVR study ऐप Download करें और उसमें उन्हें हम अकेले पढ़ाएंगे, स्पेशली अलग तरीके से। ठीक है? तो आप गूगल प्ले स्टोर से PVR study ऐप जरूर Download करें अगर कम समय में सीखना चाहते हैं। लास्ट में वाई है स्टडी, ये कट गया है। ठीक है, Download करें और प्यार से सीखें कम समय में। आइए, यहाँ भी मैं नफरत से नहीं सिखाता, प्यार से ही सिखाता हूँ, बस थोड़ा सा प्यार कम रहता है यहाँ पे, फीका रहता है बस। तो उम्मीद है कि आप लोग कर लेंगे ना। हाँ, इसको पढ़ेंगे क्या, वो भी बता देता हूँ। ऐसे गिनते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, इक्कीस हजार पैंतीस। क्या पढ़ेंगे? इक्कीस हजार पैंतीस। अभी मैं अंकों शब्दों में लिखना सिखाऊंगा तो आपको ये भी बता दूंगा, अभी टेंशन मत लेना, अभी रुके रहो। ये कपड़ा ना, ये टुकड़े टुकड़े में गिर जा रहा, चू जा रहा बूंदे बूंद। अब देखिए साथियों, जब दो या आ, उससे ज्यादा अंक हो उनका गुणा करना हो तो कैसे करते हैं? जब से मोबाइल की दुनिया आ गई तब से ये सब आदत छूट गई, लेकिन अब करना पड़ रहा है। आइए, अच्छा आप लोग मुझे एक ठीक बता दो बात, पच्चीस हजार नौ कैसे लिखेंगे गिनती में? पच्चीस हजार नौ गिनती में कैसे लिखेंगे? ऐसे तो नहीं लिखेंगे।
हाँ पच्चीस हजार नौ है का ही? लिख के बताओ। हाँ तो मैं मल्टीपल बता रहा था कि जब ऐसे गिनती हो, ऐसे हो, अब 45 का पहाड़ा तो हमें आता नहीं, क्या करेंगे? आओ सुनो, एक मार्कर कहाँ गया, देखो कैसे करेंगे। हम एक एक गिनती का अलग अलग गुणा करते हैं। पांच का तीन में पांच तीन पंद्रह, हासिल आया एक, पांचम पच्चीस, हासिल एक, छब्बीस का छह हासिल दो, पांच तीन पंद्रह दो सत्रह। ठीक है। सबसे पहला सही जवाब शिवांगी तिवारी जी ने दिया है, विशाल गौतम और मोहताब गेमिंग, बहुत अच्छे। नीलम कहो चाचा, सब लोग का बताए हो, बहुत अच्छे खिलाड़ी। चलो अब क्या करेंगे, इसके नीचे मल्टीपल लगाते हैं। चार का गुणा तीन में चार तीन बारह, हासिल एक, चार पंचे बीस, एक इक्कीस, हासिल दो, चार तीन बारह दो चौदह। इनको जोड़िए, पांच में जी, इसके नीचे कुछ नहीं तो पांच ही आएगा, छः दो आठ, सात एक आठ, चार एक पांच एक, सही है। इसको क्या पढ़ेंगे, पंद्रह लाख पचहत्तर कि पंद्रह हजार पचासी कि पंद्रह हजार आठ सौ पचासी, क्या पढ़ेंगे? आ, बताओ ना, काहे को शर्मा रहे हो, क्या बोलेंगे इसको? टेंशन मत लीजिएगा, हंसते हंसते मैं मैथ सिखा देता हूं। बस आप हमारे साथ डेली रात नौ बजे लाइव आए। रात नौ बजे से नौ बजकर चालीस मिनट तक क्लास होती है। और एक चीज और याद रहे, अगर आप रात में लाइव नहीं देखोगे तो बाद में उम्मीद मत करना कि मैं दिन में डाउनलोड कर लूंगा या कर लूंगी, क्योंकि हमारे खोपड़ी बेवकूफ नहीं लिखा है, हम बाद में क्लास हटा देंगे यूट्यूब से, ठीक ना। रात में लाइव आइए, मैं यहाँ किससे बात करूं, अकेले इस दुनिया में, जिंदगी में कोई नहीं है आपके सिवा, कोई नहीं। सामने कैमरा लगा है, उधर दरवाजा है, खिड़की है, घड़ी है, बोतल है, पानी, कुर्सी में यही सब है, कोई एक प्राणी नहीं यहाँ पे। कहीं कोई सांप बिच्छू घुसा पड़ा अलग बात है, बाकी कोई इंसान नहीं है। तो अगर आप लोग लाइव रहे तो थोड़ा उत्साह बनता है कि हाँ कोई है देख रहा हमें। हम मुंह धुल के आएंगे फिर आप लोग आओगे तो ज्यादा संख्या में, है ना। चलो हाँ, इसकी कोई गारंटी है कि सही है? आइए देख लेता हूं, एक बार चेक कर लेता हूं। पांच तिहाई पंद्रह, हासिल एक, पचम पच्चीस। ए भैया गलत है ओ चाचा, कहाँ गलत है, काहे को डरवा रहे हो? पांच तिया पंद्रह का पांच हासिल है एक, सही है। पचम पच्चीस एक छब्बीस हासिल दो, पांच तिया पंद्रह दो सत्रह, सही है। चार तिया बारह का दो हासिल एक, चार पंचे बीस, एक इक्कीस हासिल दो, चार तिया बारह दो चौदह, पाँच छः दो आठ, सात एक आठ, चार एक पाँच, ठीक है। कभी कभी गलत हो जाता है। हम्म हाँ, इसको पढ़ेंगे पंद्रह हजार आठ सौ पचासी। क्या पढ़ेंगे? पंद्रह हजार आठ सौ पचासी। बहुत अच्छे, very good very good very good.
ठीक है, एनी डाउट? विशाल गौतम क्या गलत है चाचा? हम्म, क्या कह रहे हो आप? पंद्रह हजार आठ सौ पचासी अर्पित बता रहे हैं। ठीक है, तो गुणा भी आप लोग कर लोगे उम्मीद है। ऐसे तीन अंक वाला भी ऐसे ही कर लेते हैं। ठीक है भैया, थ्री अंक वाला भी ऐसे ही कर लेते हैं। अब करते हैं भाग। मेन पॉइंट होता है भाग में, भाग मतलब भाग, और जो math से ना भाग फिर वो math सीख जाएगा। मैं बार बार बता रहा हूं, फिर से बता दूं क्लास में एक बार कि मैं ये छोटे बच्चों के लिए नहीं पढ़ा रहा हूं, इसलिए जितनी भी नई माताएं बहनें या भाई एंड भाभियां हैं वो अपने बच्चों को हमें फोन करके ट्यूशन लगवाने या पढ़ाने की बात ना करें। हम ctet, super tet, हम्म, यूपी tet, यहाँ तक कि यूपीएससी, नीट, जेई वाले जिनको math नहीं आती उनके लिए हम शून्य से सिखाते हैं। तो कक्षा पाँच वाले या कक्षा चार, कक्षा दो वाले को मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ। ये निवेदन है, यूट्यूब पे मिल रहा तो पढ़ लें, लेकिन नंबर पे फोन या मैसेज करके परेशान ना करें। ठीक है, सिर्फ यूट्यूब पे जो मिल रहा है पढ़ लें, अच्छी बात है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उन्हें अलग से कुछ नहीं मिलेगा फोन पे संपर्क करने पर। अगर आप कंपटीशन दे रहे हैं कुछ भी, आगे कुछ बड़ा टारगेट है तो आपके लिए मिलेगा, मिलेगा, यानी अठारह प्लस आप होने चाहिए, समझ रहे हो ना। ये हमारा कंटेंट जो है वो एटीन प्लस वालों के लिए है। अब इसका मतलब तुम कुछ भी सोच लो, तुम्हारे बुद्धि पर डिपेंड करता है। चलो हाँ, तो भाग में आते हैं। देखिए भाग में दो तरह की भाग होती है, दो तरह की तो क्या होती, बहुत तरह की होती। सुनिए, पहला एक ऐसी तरह की डिवीजन जिसमें जीरो शेषफल आए। पहले तो आपको कुछ बेसिक फंडा पता होना चाहिए, वो देखिए बेसिक फंडा क्या है। एटीन प्लस हटाओ यहां से, नहीं तो लोग कुछ और निकाल लेंगे, इसका मतलब कहेंगे ऐसा क्या करता है क्लास में, एटीन प्लस दिखा रहा है। सुनिए, आ, ये अगर ऐसे किसी नंबर को किसी से भाग करें, जैसे मान लो पंद्रह, तो भैया जिससे भाग करते हैं इसको भाजक बोलते हैं। सुन लीजिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में बता दे रहा हूं। हाँ, इंग्लिश में इसको डिवाइजर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिवाइजर। लिख लीजिए। इसको भाज्य बोलते हैं, यानी पंद्रह को डिविडेंड क्या बोलते हैं भैया? उधर दिखेगा का डिविडेंड। अरे गंदा गंदा लिख दे रहा हूं क्योंकि स्पेलिंग गलत हो सकती है, इसलिए साफ नहीं लिख रहा हूं। इसको भागफल बोलते हैं। भाग के बाद जो फल आता है उसको भागफल बोलते हैं। इंग्लिश में इसे क्वाइफिएंट बोलते हैं।
ठीक है, क्वोशिएंट बोलते हैं इसको, शेषफल बोलते हैं, इंग्लिश में इसको रिमाइंडर बोलते हैं। इंग्लिश वैसे भी कभी साफ नहीं लिखी जाती है। हम्म, चलो सुनो, तो ये हो गया इनका बेसिक स्ट्रक्चर। जैसे हम खड़े हैं तो हमारे एक थुथुन है, दूठी आंख है, एक नाक है, और पता नहीं का का एक दूठी है। तो ये एक स्ट्रक्चर है एक इंसान होने का, समझ रहे हो ना। तो वैसे जो भाग होती है उनका एक स्ट्रक्चर होता है कि इसमें इतने अंग होते हैं, समझ गए ना। तो इनमें भी उतने अंग होने चाहिए। आइए देखिए, हाँ तो इसमें मैं ये बता रहा हूं, पहली भाग उस तरह की है जिसमें शेषफल जीरो आएगा, रिमाइंडर जीरो आएगा। जैसे दो का पहाड़ा पढ़िए तो आठ आता है, दो दूना चार, दो तिहाई छह, दो चौका आठ। पहले पता है जब हम लोग छोटे थे, हमारे <clears throat> स्कूल जो हुआ करता था वो गांव में था, घर में। अभी भी वहां जाने के बाद काफी दिल में तकलीफ होती है उन लोगों को याद करके जो साथ में पढ़ती थी, लेकिन क्या किया जाए। सुनिए, मतलब की बात यह है, हम लोग बोरी लेके जाते थे, अरे भाई खाद वाली बोरी झोल हम रख करके दोपहरिया में आंधी आती थी, गड्ढा मुड़ जाती थी, फिर जाते थे खोज के ले आते थे। ये बता इसलिए रहा हूं कि वहां पे टेबल पहाड़ा पंडित जी पढ़वाते थे। पंडित जी का मतलब वो पंडित नहीं थे जाति से, यहाँ जाति की बात ही नहीं होती थी, तब हम लोग ये नहीं जानते थे जाति भी कुछ होती है। आजकल ये कट्टरता फैला के इन लोगों ने ना सिखा दिया कि तुम फलानी जाति के हो, ऐसे ऐसे। अभी देखो राजस्थान में एक को मार डाला पानी पीने के लिए, सिर्फ जाति का चक्कर था। हाँ, तो ये लोग बर्बाद कर रहे हैं देश को, वो अलग बात है। हाँ, तो टेबल गुरुजी गिनाते थे, बीच में एक ठीक खड़ा होता था, चारों तरफ लोग खींच के खड़ा होते थे, दो दूना चार, दो तिहाई छः, ऐसे ऐसे बोलते थे। हमारे घर वाले ना गेहूं काटने जाते थे या जो भैंस गाय चरा रहा है वो भी याद कर लेता था कि हाँ देखो स्कूल में पहाड़ा पढ़ाया जा रहा है। सवेरे एक कटोरा दाल एक थरिया भात खाए जाते थे तो दिन भर चिल्लाते थे। आजकल के लड़के चाय, ब्रेड पकौड़ा, चॉकलेट, आइसक्रीम पता नहीं काका खा के जाते हैं, ऐसा बोलते हैं बगली सुना नहीं पड़ता है। <clears throat> समझ रहे हो ना। ये पहाड़ा बोल करके मुझे सब याद आया कि हाँ ऐसा याद करते थे, तो बड़ा दूर तक सुनाई पड़ता था, लोग सब याद कर लेते थे पहाड़ा, ऐसे पढ़ाया जाता था। ये लोग कह रहे होंगे ये अस्सी साल का है, कहाँ दिख रहा है जो। नहीं नहीं अस्सी साल का नहीं हूं मैं, अंडर थर्टी ट्वेंटी फाइव हूँ, लेकिन देखा हूँ ये सब। देखिए तो ये दो चौक आठ, घटाने पे आया जीरो। इस तरह की और भी भाग होती हैं जिनमें जीरो शेषफल आता है। जैसे मान लीजिए मैंने ट्वेल्व ले लिया, यहाँ पर थर्टी सिक्स ले लिया, तो बारह तिहाई छत्तीस, घटाने पे कितना आया? जीरो ना। साथियों ये वो भाग थी जिनमें शेषफल जीरो आया, लेकिन एक तरह की और भी भाग होती है जिनमें शेषफल जीरो नहीं आता है, उसको भी देखिएगा। मैं बहुत कुछ सिखाऊंगा, इसमें जाना नहीं कहीं। देखिए जैसे अब की वाली में मैं आपसे कुछ पूछूंगा, सुनिएगा। जैसे मैंने यहां पर लिखा थर्टी सेवन, यहां पर लिखा ट्वेल्व, ये बताओ इसको भाग करेंगे तो कितना शेषफल आएगा? बताइए शिल्पा देवी, हाँ जवाब दीजिए। कोई इंक्वायरी करना है मेरे भाई, ऊपर नंबर है उन पर संपर्क करिए। कुछ भी इंक्वायरी करना है नंबर दिया है उस पर संपर्क करिए। हाँ नंबर दिया है, संपर्क करिए, दिन में हम आपसे संपर्क करेंगे। तो बारह तिहाई छत्तीस, एक आएगा ना। कोमल वेरी गुड। मैंने शेषफल पूछा था, रिमाइंडर, तो वन आया शेषफल। कितना आया? वन। ये वो भाग है जिसमें जीरो शेषफल नहीं आएगा, कुछ ना कुछ शेषफल आएगा। हम्म कुछ तरह की ऐसी भाग होती है जो एक से अधिक स्टेप में लगती है लेकिन फिर भी शेषफल नहीं आता है। अब तक आप जो देख रहे हो वो एक ही बार में कट जाने वाली भाग है, किसी में शेषफल आ रहा है, किसी में नहीं आ रहा है। लेकिन आप देखना, बस देखते जाओ ऐसे क्या क्या हम कर रहे हैं। अब आप ऐसे देखते रहियो। अब तक एक स्टेप वाली भाग थी, अब ये एक से अधिक स्टेप होगा। देखो यहां तीन अंक है, यहां पर दो अंक है, तो स्टार्टिंग के हम दो अंक में भाग करेंगे। पहले पहाड़ा पढ़िए कितनी बार जाएगा, शेषफल कितना आएगा भाई बोलो एक बार। इसमें रिमाइंडर कितना आएगा, ईमानदारी से बताना, बिल्कुल झूठ नहीं बोलना। देखो बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है मेरे भाई। ट्वेल्व का टेबल पढ़ोगे आप, टेबल सबको आता है। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट। देसी भाषा में पढ़ लो। बारह एक कम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तिहाई छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस। तो जिनको पहाड़ा नहीं आता, नंबर ऊपर दिया है, संपर्क करना, हम आपको लिंक भेज देंगे टेबल ट्रिक की। जादू की पुड़िया है, एकदम याद हो जाएगा दो मिनट में। नौ में से आठ गए एक, ऊपर से उतार लो एक। ए चाचा, ये सवाल थोड़ा सा मिस्टेक मार रहा था, कोनो बात ना, जायदा। अब इसमें कितनी बार जाएगा? बारह एक कम बारह, घटाओ कितना आएगा? दो। देखो दो शेषफल आ गया, इसमें अब कुछ नहीं होने वाला है। क्या आ गया? दो शेषफल आ गया, समझिएगा।
आ, ये तो वो भाग है जिसमें शेषफल आ रहा है। दो स्टेप में गया फिर भी शेषफल आ गया। अभी आपने जो किया था अब तक वो पहला स्टेप में ही शेषफल आ गया था। ऐसे और भी तरह के भाग होते हैं जिनमें कई स्टेप करने के बाद भी शेषफल आ जाता है। हम्म? सबको समझ में आ गया तो एक बार बोलिए यस, एक बार बोलिए यस, समझ में आया। और सभी साथी सेशन को लाइक नहीं कर रहे हो भैया, काहे को? हाँ, क्लास को लाइक करिए ना, हमको करिए या मत करिए, लेकिन सेशन को तो लाइक करिए। फटाफट लाइक करिए, देर मत करिए, जल्दी करें, बहुत जल्दी सेशन को लाइक करें। आ, अभी आधे से ज्यादा बच्चे लाइक नहीं किए हैं, क्या चाहते हैं लोग? चलो तो अब हम कुछ आगे बढ़ते हैं, इसमें थोड़ा और स्टेप बढ़ाते हैं। देखिएगा थोड़ी दुकान बड़ी करते हैं इसमें। आ, इसको मिटा दें साइड में, मिटा दें इसको, जान रहे हो ना आप? ठीक है, नहीं इसी पे कर देता हूं, जाने दीजिए। लेकिन ये नंबर थोड़ा बड़ा है, लोग कुछ कंफ्यूज मार रहे होंगे, कह रहे होंगे ये तो बारह पहाड़ में नहीं आओ तो क्या करी, दैया रे दैया। देखो जिनको पहाड़ा नहीं आता कोई परेशानी की बात नहीं, मैं आपको मोटिवेट करूं थोड़ा सा। तो मुझे भी टेबल नहीं आता था, गुरुजी ने मुझको टेबल के ऊपर कुर्सी रख के उस पर खड़ा कर देते थे और सब लड़के लड़कियां बहुत मजा लेते थे, गुरु एकदम अंदर से दिल टूट जाता था। लेकिन एक का दिन हुआ था ऐसा, दूसरे दिन हम सब याद कर लिए थे। कैसे? थोड़ा थोड़ा याद करिए, टेबल जैसे याद नहीं होता ना, आप बारह कम बारह बारह दूना चौबीस ऐसे करके पूरा दस तक मत याद करो, आप केवल तीन तीन याद करो, बारह कम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बस इतना याद करो। बारह एक कम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तीन छत्तीस, तीन स्टेप तक याद हो गया ना, आराम से हो जाएगा भाई। तीन गिनती तुम्हें बोलना है ना, बारह चौबीस छत्तीस हो गया, बारह चौबीस छत्तीस। फिर अगला तीन याद करो, बारह चौक अड़तालीस, बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर, तुम्हें छह तक याद हो गया ना, बारह छंग बहत्तर। फिर अगला क्या याद करना है, अड़तालीस साठ बहत्तर। फिर अगला तीन याद करो ऐसे, बारह सौ चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, बारह नौ एक सौ आठ, बारह दस एक सौ बीस, याद हो गया ना। तो स्टेप बाय स्टेप छोटी छोटी चीजें, देखिए कोई भी बड़ी उपलब्धि एक दिन में हासिल नहीं होती है, लेकिन लगातार कोशिश करते रहने से एक दिन जरूर हासिल हो जाती है। समझ रहे हो ना, कोई भी बड़ी उपलब्धि एक दिन में हासिल नहीं होती है, लेकिन लगातार कोशिश करते रहने से एक दिन जरूर हासिल हो जाती है। जब मैंने PVR STUDY शुरू किया था ना, तो हमारे प्रयागराज से सुल्तानपुर एक पैसेंजर जाती है, फैजाबाद पहले उसको बोलते थे प्रयाग पैसेंजर। उसमें आठ डिब्बे होते थे, मैं हर एक डिब्बे में जा जा करके एक एक लड़की लड़का से सब्सक्राइब करवाता था। और जो थोड़ी सुंदर लड़कियां होती थी एटीट्यूड वाली ना, वो कहती थी देखो नंबर लेने के लिए आया है।
समझ रहे हो ना? घोर बेइज्जती करते थे लोग, लेकिन फिर भी मैंने ऐसे करवा करवा के दो चार पाँच सौ सब्सक्राइबर करवाया। और आज आप लोगों के प्यार से अगर मैं बताऊं तो 800 से 1000 सब्सक्राइबर डेली बढ़ते हैं अपने से। मैं सोता भी रहूं अगर तब भी बढ़ते रहते हैं। समझ रहे हो ना? तो कभी ना कभी अगर आप मेहनत करते हो दिल से तो उसका फायदा जरूर मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब टेबल वाला ये भाग समझना। देखिए ये कई स्टेप में जाएगा, मैं आपको भाग सिखा रहा हूं, सुनिए। <laughs> इधर सुनिए। बारह का भाग इसमें कितनी बार जाएगा? देखो इसमें छोटे छोटे स्टेप बाय स्टेप में करेंगे। पहले दो अंक में, बारह दूना चौबीस, बारह तिहाई छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पंचे साठ, तो पांच बार जाएगा, क्योंकि साठ के थोड़ा करीब, मतलब इसके बासठ के करीब आए, मतलब बराबर ना आए तो उसके करीब तब भी आना चाहिए। घटाओगे दो आएगा। अब ऊपर से छह उतार लो, बारह का भाग कितनी बार जाएगा छब्बीस में? बारह दूना चौबीस, घटाओगे दो आएगा। अब ऊपर से ये चार उतार लीजिए, बारह दूना चौबीस, देखिए जीरो आया ना, यानी तीन स्टेप में करने के बाद शून्य आया। बोलो हाँ। देखो भाई ईमानदारी से सीखो, आया ना। मैं आपको यह सिखा रहा हूं कि भाग कितनी तरह की होती है। भाग बहुत तरह की होती है। अभी तो मैं आपको दशमलव दशमलव में नहीं बता रहा हूं, अभी धीरे धीरे आगे बढ़ोगे तो सब बताऊंगा। अंकिता तिवारी, मोहम्मद फजल, ठीक है, वेरी गुड। संगीता, देखिए आज टाइम बहुत ज़्यादा हो रहा है, मुझे लग रहा है कि बंद भी करना चाहिए, ग्यारह बजने वाला है। ये क्लास, ये सिलसिला ऐसे चलता रहेगा रात के नौ बजे से लाइव। और अब मैं सरबस छोड़ दूंगा, चाहे रोज जोड़े घटाना पढ़ाऊं, लेकिन पढ़ाऊंगा जरूर।